तो hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपना जो बैंक Verify कर सकते हैं family id के अंदर। अगर आप हरियाणा में रहते हैं तो आपको family id के अंदर बैंक वेरिफिकेशन जो है वो करना पड़ता है। अगर आपका ऑटोमेटिकली आपका बैंक Verify नहीं हुआ है तो आपको अपना बैंक Verify करवा करना पड़ेगा। उसके लिए आप कैसे बैंक को Verify करेंगे वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी अभी जो फॉर्म सिलेंडर के निकले थे, यहाँ पर जो पाँच सौ रुपये में सिलेंडर सरकार दे रही है उसके फॉर्म है जो वो यहाँ पर ओपन हो चुके थे। उसके अंदर आपका जो Bank Account है वो ब्लैंक जो family id के साथ लिंक होना चाहिए और वेरीफाइड होना चाहिए। तो अगर जिसका भी बैंक उसके अंदर वेरीफाइड नहीं है वो आपको Verify करना पड़ेगा, वरना आपकी सब्सिडी है जो वो आपके खाते के अंदर नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको जानना है कि आप पाँच सौ रुपये वाला सिलेंडर का form है जो वो कैसे fill कर सकते हैं Har Ghar Har Grihni Yojna वाला, तो आप मेरे चैनल पर जाके उससे देख सकते हैं और मैं उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पर मैंने सब कुछ समझाया हुआ है कि कैसे आप form को fill करेंगे। लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में उसी के रिलेटेड मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें आपको जो बैंक की जो इंफॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर Verify, वहाँ पर येस या नो आपको लिखा हुआ दिखाई देता है। अगर आपका बैंक वेरीफाइड है, मतलब येस वहाँ पर लिखा हुआ है, वाई वहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप उसको सीधा सीधा वहाँ से आप आगे बढ़ सकते हैं। वरना अगर आपके वहाँ पर बैंक वेरीफाइड के अंदर आपको नो वहाँ पर दिखाई देता है तो आपको सबसे पहले अपना बैंक वेरीफाइड करना है, उसके बाद ही आप जो आगे है जो उसे form को fill करिएगा, वरना आपकी सब्सिडी आपके Bank Account में नहीं आएगी। तो ये देखते हैं कि कैसे हम अपना बैंक है जो उसे Verify करेंगे। तो सबसे पहले आपको saral haryana की website पर आ जाना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। saral haryana वाली website पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर अपना आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है वो मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ, पहले ही मैंने इस पर वीडियो बना रखी है। तो यहाँ पर मैं सीधा सीधा यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। आईडी पासवर्ड आप डालकर लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, जैसा ही आप लॉगिन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन है जो वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे मेनू के नीचे। तो यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर सर्विस वाला एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर व्यू ऑल सर्विसेज पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको बैंक यहाँ पर डाल देना है। जैसे ही आप बैंक यहाँ पर लिखेंगे तो सबसे ऊपर आपको request for verification of bank account detail in परिवार पहचान पत्र का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी जो family id का नंबर है वो यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको आई हैव family id वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना family id का नंबर है जो उसे डाल देना है। जैसे ही आप family id का नंबर यहाँ पर डालेंगे तो आपको नीचे फैक्ट डाटा वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
इस पर क्लिक करते ही आपको मेंबर सिलेक्शन की यहाँ पर ऑप्शन आ, आ रही है। तो आपको जिस भी व्यक्ति का यहाँ पर जिस भी मेंबर का आपको Bank Account verify करना है उसे सिलेक्ट कर लीजिए। देन आप सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। ओटीपी को आपको इस वाले कॉलम में आपको फिल करना है। ओटीपी फिल हो जाने के बाद आपको क्लिक है टू Verify ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही ओटीपी मैच हो जाएगा उसके बाद आपको नीचे आना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको आपके जो family id के अंदर जो आपका Bank Account है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अगर आप इस Bank Account से Verify सेटिस्फाई नहीं है, मतलब अगर आपका ये वाला Bank Account जो आपकी family id में लिखा हुआ है वो गलत है, तो आपको जो family id की वेबसाइट पर मेरा परिवार haryana dot G O V dot in वाली वेबसाइट पर आपको जाकर सबसे पहले अपनी family id में से आप अपना जो अकाउंट नंबर है उसे पहले सही कीजिएगा, उसके बाद आप इस प्रोसेस को दोहराइएगा। अब अगर आपका यहाँ पर आपकी जो अकाउंट नंबर है या आई कोड ये सब सही है तो आप नीचे आ जाना है आपको। उसके बाद आपको यहाँ पर ये वेरिफिकेशन कोड है वो डाल देना है, देन सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने आपकी जो सारी डिटेल है वो यहाँ पर आ जाएगी, आप इसे रीड कर लीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर सबमिट वाला एक ऑप्शन और देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर सबमिट हो जाएगी। यहाँ पर request for verification of bank account detail in परिवार पहचान पत्र की जो रिक्वेस्ट यहाँ पर आपकी डल चुकी है। अब आपको कुछ दिनों का वेट करना है और आपके जो बैंक है वो, वो यहाँ पर वेरीफाइड कर दिया जाएगा। इस जो एनरोलमेंट स्लिप को आप एक्नॉलेजमेंट स्लिप को आप यहाँ पर अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में पीडीएफ बनाकर रख लीजिए, वरना आप इसका प्रिंट भी निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। अब आप इसे पाँच से सात दिन के अंदर आप इसे चेक कर लीजिएगा, आपका बैंक वेरीफाई हो जाएगा। आपको इसे कैसे चेक करना है तो चेक करने के लिए आपको यहाँ पर व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे व्यू सबमिटेड एप्लीकेशन वाला, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी डेट यहाँ पर चूज़ कर लेनी है और गेट डाटा पर क्लिक कर देना है। जैसे ही गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी जो request for verification bank detail in परिवार पहचान पत्र वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर आपका जो डिलीवर्ड यहाँ पर आपको लिखा आ जाता है तो आपका जो बैंक जो वेरिफिकेशन है प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। ये अभी अंडर प्रोसेस है क्योंकि मैंने अभी अभी चेक करके आपको बताया है। आप पाँच से सात दिन के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा, आपका जो बैंक है वो वेरीफाई हो जाएगा। किसी कारणवश अगर बैंक वेरीफाई नहीं होता है तो आप इस प्रोसेस को दोबारा से दोहरा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और अगर आपको इसमें से अभी भी कुछ समझ नहीं आता है तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड्स, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। जय हिंद।